नमस्कार, आप देख रहे हैं gbn24 news और मैं हूं आपके साथ ममता मिश्रा।
पाली शाहबाद पाली मार्ग पर बरगदिया पुलिया के पास सोमवार की दोपहर जीजा साले के 1,29,000 रुपए मोबाइल और बाइक की लूट की घटना झूठी निकली। कर्ज चुकाने के लिए लूट की झूठी कहानी गढ़ी गई थी। पुलिस ने मामले का खुलासा कर जीजा साले सहित 3 लोगों को गिरफ्तार कर दिया। पाली थाना अध्यक्ष सुनील दत्त कौल ने बताया कि क्षेत्र के सलोनी गांव निवासी सद्दाम ने पुलिस को सूचना दी थी, जिसमें बताया था कि खेत पर समरसीबल लगवाया है, इसमें बिजली कनेक्शन के लिए उसे 1,29,000 रुपए सवाजपुर बिजली उपकेंद्र के जमा करने थे। घर में 69,000 रुपए एक थैली में रखकर वह सोमवार दोपहर मोटरसाइकिल से साले इमरान के साथ परेली गांव स्थित SBI के ग्राहक सेवा केंद्र में 60,000 रुपए निकालने गया था। वहां से 60,000 रुपए निकालने के बाद उसने रुपए थैली में रख लिए। वापस आते समय रास्ते में पाली शाहबाद मार्ग पर बरगदिया पुलिस के पास 6 लोगों ने उसकी बाइक रोक ली थी। इसके बाद बदमाशों ने उसे नशीला रुमाल सुंघाया। बाद में उसे होश आया तो उसके पैसे वाला झोला वहां नहीं था और पैसों के साथ साथ मोबाइल और बाइक भी गायब थी। करीब 5 घंटे बाद उसने घटना की सूचना पुलिस को दी थी। इसके बाद देर शाम एडिशनल पश्चिमी दुर्गेश कुमार सिंह, CO Shahabad Hemant Upadhyay घटनास्थल का निरीक्षण किया था। पूछताछ में जीजा साले ने बयान अलग अलग दिए थे, इसलिए घटना संदिग्ध लग रही थी। इसके बाद पुलिस ने पीड़ित सद्दाम के बारे में जानकारी जुटाई। जांच में उस पर कर्जा होने की बात सामने आई। सद्दाम और उसके साले इमरान को हिरासत में लेकर कड़ाई से पूछताछ की तो उसने अपना जुर्म कबूल लिया और आरोपी युवक सद्दाम बताया कि उसके चाचा गनी अहमद आर्मी में हैं, उन्हीं के खेत में समरसीबल के लिए बिजली कनेक्शन होना था, जिसके लिए उन्हें 1,29,000 रुपये खाते में भेजे थे। चाचा के रुपए हड़प कर कर्जा चुकाने के लिए उसने गांव निवासी युवक जुबैर के साथ मिलकर लूट की झूठी घटना बनाई। थाना अध्यक्ष सुनील दत्त कौल ने बताया कि सद्दाम की निशानदेही पर 80,000 रुपए कितियापुर गांव में मोटरसाइकिल और कस्बा की एक दुकान में मोटरसाइकिल बरामद कर लिया है। तीनों के विरुद्ध पुलिस कार्रवाई की जा रही है। जीजा साले के बयान थे अलग अलग, पुलिस को हुआ शक। पुलिस के मुताबिक लूट की शिकायत देते समय सद्दाम और उसके साले इमरान अपने अपने बयानों में घिर गए। दोनों के बयान अलग अलग थे। कई बार गुमराह करने के लिए दोनों ने अपने अपने बयान बदले। सद्दाम ने बताया कि नशीला रुमाल सुंघाकर उसे गन्ने के खेत में बांध के डाल दिया। जिस खेत की बात वह कह रहा था उस खेत में पानी लगा हुआ था, जहां बदमाशों के पैरों के निशान होने चाहिए थे, लेकिन वहां ऐसा कुछ भी नहीं था। इसके बाद दोनों ने फिर कहानी बदली, जिससे पुलिस को घटना संदिग्ध प्रतीत हुई।
फोन की लोकेशन घटना के समय पाली की निकली। सद्दाम के मुताबिक घटना 1 बजे के करीब हुई थी और बदमाश रुपए बाइक के साथ उसका फोन भी ले गए थे। जब सद्दाम के फोन की लोकेशन पता की गई तो घटना के समय फोन की लोकेशन पाली शो हो रही थी। जब पुलिस ने कड़ाई से पूछताछ की तो सद्दाम और इमरान ने पूछताछ में पूरी कहानी उगल दी। 5 घंटे तक सद्दाम ने बकायेदारों के वापस किए थे रुपए। सद्दाम ने बताया कि कर्जदार उससे लगातार रुपयों का तगाजा कर रहे थे। ऐसे में उसने अपने बड़े भाई के साले को इमरान लूट की झूठी योजना में शामिल किया था। इसके बाद वह साले के साथ बाइक में परेली रुपए निकालने चला गया था। बैंक में रुपए निकालने के बाद वह पाली वापस आया और जिस उसने कर्जा लिया था उन लोगों के घर जाकर उसने उनका कर्ज अदा कर दिया। इसके बाद देर शाम पुलिस की लूट की झूठी जानकारी दी। gbn24 के लिए हरदोई से पुनीत सिंह पटेल की रिपोर्ट।